Hi welcome to my channel. इस video में समझेंगे how to find square roots of rational numbers in decimal form. Means जब rational numbers decimal form में होते हैं तो कैसे हम उनका square root निकालेंगे। तो बेसिकली मैंने दो भागों में इसको डिवाइड किया है। ओके, तो पहला जो यहाँ पर rational numbers का decimal form है इसको बोलते हैं परफेक्ट Squares. मीन्स ये सारे नंबर्स जो मैं लिखा हूँ ये सारे परफेक्ट Squares हैं, ठीक है। तो क्या सिमिलरिटी है परफेक्ट Squares में, देखिए यहाँ पर ध्यान से देखेंगे आप तो मिलेगा आपको कुछ 0.16, 0.168921, 4.41, 4.4521, 0.00008281। आपको दिख रहा होगा कि यदि ये परफेक्ट Squares हैं तो इनमें क्या है, एक सिमिलरिटी है, और ये बिल्कुल ही सारे परफेक्ट Squares में होगा। जब भी decimal number में दिया रहेगा और परफेक्ट स्क्वायर वो होगा तो आपको ये मिलेगा यहाँ पर क्या चीज, देखिए ध्यान से 0.16, यहाँ पे 16 का क्या हो रहा है, डेसिमल के बाद जो नंबर्स है ना वो पेयर में है। देखिए 0 पॉइंट यहाँ पे देखिए 168921, तो यहाँ पर तीन पेयर बन रहा है, यहाँ पर एक पेयर बन रहा था। यहाँ पर देखिए डेसिमल के बाद कितने पेयर हैं, एक पेयर। डेसिमल के बाद यहाँ पर कितना है, 1 2, मतलब हमेशा एक पेयर बन रहा है। देखिए यहाँ पर 1 2 3 4, यहाँ फोर पेयर्स हैं। जीरो पॉइंट देखिए यहाँ पर one pair, two pair, three pair, और यहाँ पर देखिए कितने पेयर्स हैं। डेसिमल के बाद देखना है बस, डेसिमल आपका यहाँ पर है तो one pair, two pair, decimal आपका कहाँ पर है, यहाँ पर है तो एक पेयर बना है। फिर यहाँ पर देखिए डेसिमल यहाँ पर है तो एक पेयर ये बना है, एक पेयर ये और एक पेयर ये। मतलब कि जब भी decimal form में कोई rational number दिया रहेगा और वह नंबर decimal form में जो दिया हुआ है वह यदि परफेक्ट स्क्वायर है तो उसका हमेशा डेसिमल के बाद जो नंबर्स होंगे वो पेयर्स में होंगे, और जब पेयर्स में होंगे तो फिर उसका लॉन्ग डिवीजन मेथड से जो square root निकालते हैं जैसे यूजुअली हम वैसे निकाल लेंगे, क्योंकि पेयर तो बन ही चुका है उधर का। मतलब कि जैसे मान लीजिए कि मैं इस वाले नंबर को लेता हूँ, ये जो नंबर दिया हुआ है इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ तो two five one nine five three point eight zero two five. तो अब इसका कैसे कैसे बनाएंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम क्या करते हैं कि डेसिमल के जो नंबर इधर राइट साइड में जो नंबर्स होते हैं उनका भी पेयर बनाते हैं। तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर है इसलिए यहाँ पे पेयर बन गया, ऑलरेडी ये पेयर बन जाएगा, उसके बाद से कोई दिक्कत नहीं है, जैसे इधर जाते हैं वैसे ही कर देंगे। मतलब कि डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो नंबर्स हैं उनका अलग से हम पेयर बनाते हैं और जो राइट साइड में है उनका अलग से पेयर बनाते हैं। ये कॉन्सेप्ट बस बना सोचिए आप बिल्कुल, ठीक है। मतलब कि इधर पेयर बनाना होगा तो बस ऐसे ये ये बन गया और ये बन गया, मीन्स तीन पेयर यहाँ भी बन रहा है। तो डेसिमल के बाद हमेशा ये पेयर बन जाएगा यदि वो परफेक्ट स्क्वायर होगा तो। लेकिन मैं यहाँ पर तो मतलब पेयर बन गया तो आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि पेयर पेयर उतार करके आप जैसे जैसे डिवाइड करते जाएंगे, ये लास्ट में क्या होगा, एग्जैक्टली जो रिमाइंडर होगा वो जीरो आ जाएगा। तो खैर हम यहाँ पर ये नहीं समझेंगे कि कैसे किया जाएगा यहाँ पर लॉन्ग डिवीजन मेथड, वो तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। आप जो है Exercise 3.8 जो R D Sharma का है या फिर आर एस अग्रवाल की जो Squares एंड Square Roots वाला जो चैप्टर है उसमें जाकर के आप सारे क्वेश्चन देख सकते हैं। मैंने सब कुछ सॉल्व किया हुआ है। बस यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि जब वो decimal form में होता है rational number तो कैसे हम लोग ये पेयर बनाते हैं। जो पेयर बनाने का कॉन्सेप्ट है वही समझ लीजिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर मैंने जो बताया कि यदि ये परफेक्ट स्क्वायर होगा decimal number में तो उसका पेयर बन जाएगा, डेसिमल के राइट साइड में जो नंबर्स होंगे उनका पेयर बन जाएगा। लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा कि यदि हमेशा जो पेयर बनेगा वो हमेशा एक परफेक्ट स्क्वायर होगा, ऐसा भी नहीं है। मान लीजिए कि 1.11 इसका पेयर बन रहा है यहाँ पर, तो आप कहेंगे कि 1.11 एक परफेक्ट स्क्वायर है, बिल्कुल ही नहीं, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि यदि ऐसे कुछ नंबर्स होंगे जिनका यदि परफेक्ट स्क्वायर होते हैं तो उनका पेयर डेफिनेटली बनेगा बनेगा, ठीक है। लेकिन जरूरी नहीं है कि वो यदि पेयर बनता है तो परफेक्ट स्क्वायर होगा ही होगा, ये जरूरी नहीं है। लेकिन ये जरूरी जरूर है कि यदि वो परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट स्क्वायर हुआ तो उसके डेसिमल के राइट साइड में नंबर्स जो होंगे उसके पेयर बनेंगे ही बनेंगे, जैसे यहाँ पर मैंने दिखाया। तो खैर हमें ये समझना है कि कैसे सॉल्व करना है। तो अब तो एक हो गया कि डेसिमल के बाद पेयर बन जा रहा है तो सॉल्व कर लेंगे आसानी से पेयर बना करके। लेकिन यहाँ पर कुछ नंबर्स हैं जो कि not a perfect square, ये सब परफेक्ट Squares नहीं है। और बिल्कुल ही यहाँ पर देखिए डेसिमल के बाद जो है एक नंबर है 2.3 है या 5.211 है, तो इनमें कैसे बनाएंगे पेयर्स। देखिए ये जो 2 है, 2 का भी पूछ सकता है कि 2 का बताइए square root. तो 2 का square root निकालने के लिए क्या करेंगे कि डेसिमल हम कैसे बनाते हैं इसमें, तो 2 के आगे हमारे पास आ, हम जानते हैं कि ऑटोमेटिकली मतलब कि 2 के आगे ही, मतलब 2 के राइट साइड में किसी भी नंबर के राइट साइड में डेसिमल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डेसिमल है, अब इसके आगे से हम क्या करेंगे, बस पेयर पेयर बना करके जो है जीरोज का नंबर्स हम रखते जाएंगे। माने एक पेयर जीरो का लगा देंगे, दूसरे पेयर लगा देंगे, जितना मतलब चाहिए उतना। अच्छा कितने जीरोज का पेयर लगाएंगे ये भी समझिए, तो उतने ही जीरोज का पेयर लगाएंगे जितने decimal places का हमें वैल्यू निकालना है। जैसे पूछेगा कि find the find the value of root two at four decimal places of four places of decimal, मतलब कि four places of decimal के लिए पूछेगा यदि रूट टू का, तो क्या करेंगे आप कि उतने ही पेयर बनाएंगे। मतलब देखिए चार पेयर बना लिए, मैंने एक पेयर अधिक बनाते हैं, पांच पेयर्स, और पांच decimal places तक निकालने के बाद पांचवें वाले डेसिमल प्लेस को हम राउंडिंग ऑफ कर देते हैं, तो हमारा जो है एग्जैक्ट वैल्यू निकल जाता है, मतलब थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट और क्लियर वैल्यू निकलता है, उसके एकदम नज़दीक जो एक्चुअल वैल्यू होगी उसके नज़दीक निकलता है, और राउंडिंग ऑफ करना पड़ता है लास्ट वाले का। इसीलिए यदि पूछेगा मान लीजिए रूट टू का four places of decimal पर निकालने के लिए, four places of decimal तो करेंगे क्या आप कि आप ऐसे बनाएंगे पांच पेयर्स, ठीक है, फाइव पेयर ऑफ जीरोस जो है टू के आगे जो है लगा देंगे आप, उसके बाद इसका निकालेंगे आप square root, और जो यहाँ पे जो आंसर आएगा जैसे वन पॉइंट फोर वन फोर कुछ आता है, और यहाँ पे भी कुछ आएगा जो मुझे याद नहीं है। मान लीजिए कि यहाँ पर ए बी है, ठीक है, लेट सपोज, तो बी जो आएगा ना लास्ट में, मतलब कि इस वाले को सॉल्व करेंगे तो बी आएगा लास्ट में, तो बी जो भी आएगा यदि वो फाइव से अधिक होता है तो इसको हम हटा करके और ये जो ए है इसमें प्लस वन कर देते हैं, या फिर यदि बी फाइव से लेस आएगा कोई नंबर होगा तो ए वैसे छोड़ देंगे, ठीक है। तो ऐसे राउंडिंग ऑफ कर देते हैं हम, और उसके बाद से हमारा जो फोर डिजिट का जो डेसिमल प्लेस का जो नंबर बन जाता है वही हमारा आंसर होता है। तो जितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल का ये पूछेगा रूट टू का वैल्यू, उतने ही यहाँ पर जीरोज लगाएंगे, उतने ही पेयर ऑफ जीरोज, उससे मतलब एक पेयर जो है अधिक लगाएंगे, ये समझ लीजिए। अब समझते हैं यहाँ पर कि 2.3 यदि दिया रहेगा, जैसे 2.3, तो 2.3 का कैसे निकालेंगे आप square root. तो यहाँ पर भी बोला रहेगा कि three places of decimal तक निकालिए। तो मान लीजिए कि यहाँ पर पूछा हुआ है कि रूट टू पॉइंट थ्री का जो वैल्यू है इसका square root निकालिए two places of decimal तक, ये पूछा है मान लीजिए। तो आप हमें समझ लीजिए यहाँ पर डेसिमल के बाद जो है पेयर नहीं बन रहा, तो पहले पहले आप क्या करेंगे, एक जीरो लगा करके पहले पेयर बना लेंगे, उसके बाद अब जीरो जीरो का पेयर लगाते जाएंगे जितना मतलब कि आपको डेसिमल प्लेस निकालना है। तो दो डेसिमल प्लेस तक निकालना है इसमें मान लीजिए, तो आपको ये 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 बन गया डेसिमल के बाद एक पेयर, ये बन गया, ये बन गया, मतलब कि three places of decimal तक हम, मतलब two places तक निकालना है तो थ्री पेयर्स बनना चाहिए डेसिमल के बाद। तो डेसिमल के बाद हमारा थ्री जीरो से बन गया एक पेयर, और यहाँ से जीरो जीरो बन गया, ये जीरो जीरो बन गया। समझ में आ गया आपको? तो ऐसे पेयर बना करके हम यहाँ पर निकाल लेंगे। आप सोच रहे होंगे कि ये 2.3 में हमने एक जीरो बढ़ा करके यहाँ पेयर बना लिया, आखिर ये जीरो क्यों बढ़ाया आपने, है नहीं, ऐसा पूछ सकते हैं आप ना। लेकिन ये इसलिए बढ़ाया गया क्योंकि हम डेसिमल के बाद जो है जीरो रख देते हैं उसके आगे, तो उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता उसके वैल्यू पर। जैसे मान लीजिए कि 2.3 में कहूँ या फिर या फिर कहूँ 2.30, इन दोनों में कुछ फ़र्क नहीं है, मतलब नंबर्स में फ़र्क नहीं है। 2.30 और 2.3 एग्जैक्टली सेम है, मतलब कि डेसिमल के बाद जो किसी नंबर के आगे हम जीरो रखते हैं तो वह बिल्कुल ही इनसिग्निफिकेंट डिजिट्स होते हैं, उससे कोई वैल्यू प्रभाव नहीं पड़ता। इसीलिए क्या करते हैं कि यहाँ पर हम जीरो बढ़ा सकते हैं, मतलब 2.3 को लिख सकते हैं 2.30, तो ये ऑलरेडी ऐसा लिख सकते हैं, इसका मतलब कि इसका पेयर तो बना ही सकते हैं, और उसके आगे डबल जीरो बढ़ा देंगे जितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल का निकालना रहेगा। क्लियर? तो जैसे कि इसमें मैं और बता देता हूँ, जैसे मान लीजिए कि ये दिया हुआ है फाइव पॉइंट ये, Five point two one one इसका निकालना है आपको। तो यहाँ पर पेयर कैसे बनाएंगे, तो देखिए यहाँ पर पेयर नहीं बन पा रहा, ठीक है। तो पहले पहले क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा लेंगे, मतलब even number of numbers बना लेंगे इसमें, फिर पेयर बना लेंगे। यहाँ से बन रहा है, यहाँ से बन रहा है, अब बन गया। उसके बाद से यदि मान लीजिए पूछा रहेगा कि थ्री decimal प्लेस तक बनाइए, तो आपको फोर प्लेसेस का पेयर बनाना पड़ेगा, मैंने फोर पेयर्स ऑफ नंबर्स का यहाँ डेसिमल के बाद जो है बनाना पड़ेगा। तो एक बना, दो बना, और फिर यहाँ पे जीरो जीरो बढ़ा देंगे एक और, और फिर एक जीरो जीरो और बढ़ाएंगे। मतलब ये चार करने के बाद फोर पेयर ऑफ नंबर्स को बनाने के बाद आप जो है इसका decimal प्लेस निकालेंगे, मतलब कि इसका square root निकालेंगे, तो आपको जो है three places of decimal तक मिल जाएगा, क्योंकि फोर्थ वाले को राउंडिंग अप करना पड़ेगा। ओके ग्रेट, तो मतलब कि ऐसे करना होगा। जैसे मान लीजिए आप दे दिया आप 1.7, तो 1.7 का करने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर पेयर नहीं बन रहा है, देखिए डेसिमल के बाद सेवन ही केवल है, तो क्या करेंगे, जीरो बढ़ा करके पेयर बना लेंगे। उसके बाद से उसके आगे नंबर ऑफ जीरोज बढ़ा करके जितना मन करे उतना, मन की जितना मन करे उतना नहीं, मतलब जितना decimal प्लेस तक पूछा है उसके हिसाब से आप जीरो जीरो बढ़ाएंगे। तो जैसे 2.5 को मान लीजिए करना है, 2.5 का, 2.5 में क्या करना होगा, इसमें भी पॉइंट के बाद एक ही नंबर है, तो जीरो बढ़ा करके पेयर बना लीजिए पहले, उसके बाद से नंबर ऑफ जीरो जो है डबल डबल पेयर बढ़ा बढ़ा करके नीचे उतारते रहिए। जितने decimal places तक निकालना रहेगा उतने उसके हिसाब से ही आप ये जीरोज बढ़ाएंगे, ठीक है, याद रखिए। तो अब जैसे कि इसमें करना है तो इसमें भी पेयर बनाएंगे, तो देखिए यहाँ पर जीरो पढ़े पहले बढ़ाने वाला पड़ेगा, फिर यहाँ पेयर बन गया, ये बन गया, और उसके आगे जो है डबल जीरो बना बढ़ाते रहिए। यहाँ पे देखिए ये बन गया और ये जीरो बढ़ा करके यहाँ बना लेंगे, फिर उसको ऐसे बढ़ाते रहिए। तो कहने का मतलब कि यही कॉन्सेप्ट है मेन। और किसी भी किसी भी नंबर को आप इस तरीके से जो है decimal form में रहेगा तो आप पेयर बना करके सॉल्व कर लेंगे इसी मेथड से, ठीक है। और यहाँ पर आप डेसिमल कहाँ पे लगाएंगे, जैसे समझिएगा, जब यहाँ पर आप सॉल्व करते करते, जैसे कि यहाँ पर मान लीजिए कि ये उतारे आप 25 का ले गए, किससे ले गए, 5 से, तो 5 से ले गए और यहाँ आ गया 25, खत्म हो गया ये। उसके बाद से 19 उतारेंगे, उसके बाद से मतलब सॉल्व करते करते कहने का मतलब कि जब 53 उतार लेंगे, 53 उतारने के बाद जब ये डेसिमल के बाद वाला बाद वाला पेयर जब उतारेंगे तभी यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर 5 आया और ए आया, बी आया, मान लीजिए कुछ ऐसे सी सी आया, उसके बाद आपने क्या किया कि डेसिमल के बाद वाला पेयर उतार लिया, तो क्या करेंगे, जस्ट जब उतारेंगे ये वाला ना तभी लगा देंगे डेसिमल। जब ये पेयर उतारेंगे डेसिमल के बाद वाला, तुरंत वहां पर डेसिमल लगा देंगे। उसके बाद से जो नंबर्स आएंगे यहाँ पर वो आएंगे, उसके बाद से रखते जाएंगे जो भी सॉल्व कर रहे हैं। तो तो आप इसको मैंने सॉल्व किया है, आप जो है मेरे सारे क्वेश्चंस देख सकते हैं। जब इसके जो मैं, आप यदि ये वीडियो देख रहे होंगे, जिस प्लेलिस्ट में ये वीडियो होगा उसी प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे। ये R D Sharma का प्लेलिस्ट यदि आप देख रहे होंगे 3.8 तो मैंने सॉल्व किया हुआ है। उसी एक्सरसाइज में जो है, उसी एक्सरसाइज के प्लेलिस्ट में आप नीचे देखिए, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किया गया है, उसमें आप जाकर के देख सकते हैं ये एक्चुअली मतलब ये कैसे होगा, डेसिमल प्लेस पर कैसे मतलब मैं करता हूँ। या फिर आप समझ गए होंगे कैसे करना है। यहाँ पर जब भी डेसिमल के बाद वाला पेयर आप उतारेंगे तुरंत डेसिमल ऊपर जो है कोशिएंट में लगा देंगे और फिर आपका आंसर जो आएगा वही आंसर होगा एग्जैक्ट। जैसे मैं कहना चाहता हूँ, जैसे कि मान लीजिए कि मैं इसका बताता हूँ जीरो पॉइंट वन सिक्स, मान लीजिए कि जीरो पॉइंट वन सिक्स है, छोटा सा है, बता देता हूँ इसको। देखिए यहाँ पर, यहाँ पेयर बन गया यहाँ पर और जीरो का एक ही बना, तो जीरो में ले जाने के लिए क्या करेंगे, जीरो से ले जाएंगे तो जीरो प्लस जीरो, जीरो से ले जाएंगे तो जीरो जीरो ही रहेगा, जीरो आगे खत्म हो गया ये। अब वन सिक्स उतारेंगे, देखिए डेसिमल के बाद वाला उतार रहे हैं ना, तो पहली बार जीरो से गया था, अब दूसरी बार डेसिमल से हम बाद वाला नंबर उतार रहे हैं यहाँ पर सिक्सटीन, तो क्या करेंगे कि जीरो के बाद डेसिमल लगा देंगे यहाँ पर, ठीक है। और सिक्सटीन ले जाना है तो यहाँ पर जीरो जीरो ऐड करेंगे, जीरो ही आएगा, इसका मतलब कि फोर से ले जाना पड़ेगा, फोर से सिक्सटीन हो जाएगा, कट जाएगा यहाँ पर। तो इसका मतलब फोर यहाँ पर आया तो फोर रखेंगे यहाँ पर, तो जीरो पॉइंट फोर आ गया आंसर। कहने का मतलब जब भी डेसिमल के बाद वाला पेयर उतारेंगे, डेसिमल के जस्ट बाद वाला, तुरंत वहां पर आंसर में डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। तो यही तरीका है यहाँ पर डेसिमल नंबर्स का square root निकालने का। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं, और यदि कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं आप कमेंट, और यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा, और कोई भी आपको दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, और मैं हमेशा आपके लिए यहाँ पर हूँ। Thank you so much, bye.